मेरा नाम है प्रमोद गड़ाई अज्तम का यहां पीका इसाङह जा रहा है जिसमें इस बारत दिन का एक बिचला रुपाई के आ जा रहा है और फचीस दीन-का चार बिचला रुपाई के आ जा रहा है तो इसमें दोनों का सोट डियूरिसर्वेराइटिस है और इदोनों में आपको सिरी जी बढ़ियां हो रहा है नो इसमें जुनरल बैधियां हो रहा है और इसमें कितना पानी का ज़रौत है बहुत कम पानी में ये 100 दिन का वैराइटी से, तो आभी हम लोग की इस plot में खड़े हैं, जहां दुनों plot है, एक plot में श्री विधी है, 12 दिन का बिचड़ा है, एक plot में जिनरल विधी है, 25 दिन का चारकार बिचड़ा रुपाई के आगिया है देखे जिस प्लोट में हम लोग खड़ा है ये स्रीविधी का प्लोट है ये स्रीविधी बारत सहभागे धान के बारत दिन का एक बिचड़ा रुपाई के आ गया है इसका दूरी है आपको 10 इंची वाई 10 इंची पधा से पधा 10 इंची और लाइन से लाइन भी 10 इंची एक बिचड़ा इसमें रुपाई के आ गया था और एक बिचड़ा से देखे इसमें एक दो तीन चार पांच छे से साथ आठ ना दस इसमें दस कला तब निकला है देखे जिस प्लोट में हम लोग खड़ा है यह प्लोट है सवागी धान का परमपरिक विधिग और इसमें 25 दिन का बिचड़ा है और 25 दिन का आपको 4-4 विचड़ा रुपाई के आ गया है जैसे परमपरिक विधिग से क्या जाता है इसका ना लाइन मेंटन है पधा से रुपाई के आ गया है दोनों प्लोट एक साथ और इसमें देखे आपको 4-4 विचड़ा रुपाई के आ गया था लेकिन 4 विचड़ा में भी से अप लोग को बहुत ज़्यादा आप इसमें 1,2,3,4 चारे है अभी इसमें इसमें काला अभी नहीं निकला है तो यहीं दोनो में इसको देखा जा रहा है जो सिरी विधी बढ़ियां हो रहा है और पारंपरिक विधी बढ़ियां हो रहा है रणाम सुनीता कुमारी मैं चंडवती बलोकर रहने वाली हूं और प्रायम संस्था के साथ मिलकर इस वर्स मैं सहभागी धान का सिरी विधी से खेती कर रही जो सिरी बिधी से लगाए हैं वो बारा दिन का बीचड़ा लगाए हैं एकक पौधा लगाए हैं और जो समान बिधी से लगाए हैं वो पचीस दिन का बीचड़ा है और इसमें चार पौधा लगाए हैं और इसका जो है लाइन से रुपाई किया गया है सिरी बिधी वाला और जिर्वाय कर दिया इसका दूरी 10 इंची, लायन से लायन 10 इंची और कर हैं, इसका कोई दूरी नहीं है, जहें के तह हमें रुपा गया परनाम दिदै, परनाम हमरा नाम है बवीता देवी, घर सत Starwarow Clark Eighth weiter ऌ क्कुम्रा से और पड़ घ्ला गया कोनो बीडर से हम सिखें नहीं से हम सिखने के लिए कि कैसे कुड़ाई होता है और कैसे निकौनी होता है वही के लिए हम आई कहलाल दिदी कि दानों में हम पानिया कर वो 15 दिने ता कुड़ाई कर वो तयाई है दिदी ता हम अई लिए करने कि आपको बताते हैं कि नदी को नदी नदी कने चलाइब देखे थिन माने की खिर यह केचुवा खाद है दिदी हाँ केचुवा खाद है और यह युरिया है यह खाद है और यह जो है दिदी काला काला ओ जाइम है यह जाइम खाद हो गिया हाँ जाइम खाद है इस तीनों चीज को हम लोग पहले खेत में डाल देते हैं तब कोनों बीडर से कुड़ाई करते ह पहलो ये तीनों चीज के मेरे खेत में डाल देते हैं ताक कोणों भी डर से कड़ाय करते हैं यही पहली कीलते हैं इक कैचुवा खाथ कि लिए जएते हैं, जैधे का थूर्य सायOT कि लिए फिंच्य जड़ेते हैं ॉदी, कि निमिग डिदर देला है इसने लाद भाद है दे आखर औहरा हाद से चीह जय को सब्कार ओता है इसको में जायम खोँधा है इसको में प्षुटि कि ह हर है इतना चाइब इसको तो उसमें केचुवा खात 5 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 केच ठीक है इसको अपका करेंगे दिदी? इसको अब बेड पर छिलाक देंगे दिदी और छिलाक कोनो बीडर चलावेंगे अब खेत में इसको ले चलना है चलिये दिदी? चलिये दिदी अब शाचचे रहत थाचचा रोड़र को दिदी आम बेड चीटे है हाँ दिदी चीटी है इसको बराबर मात्रा में पूरे बेड पर डाल देना है सब्सक्राइब बंच सब्सक्राइब करने हैं नग तो शब्सक्राइब ciclo किस साइकिल के हंडिल जैसा लगता है भी साइकिल के हंडिल जैसा लगता है इसको पकाड़ के हम लोग चलाते हैं इस तरह से तो उसके हंडिल जायत Busam तो टो तो है, डिडि चखा भरह ते ज्नाइ से तो रेल है पैट विहीं 24 फे जिकव बना कि भरह इसे कुड़ कि Cory पानी उसमें आइसे कोडता है ना दिदी तो जो इसका अथी मारता है उसमें पानी रहता है इसे ज्यादा दबे नहीं देता है तो पानी आ रहता है तो ज्यादा दबे नहीं देता है कि जैसे पानी को अंभोस जैसे गहिर तो जल गिया है ना दिदी चलिया दिधि अप बीडर चला करें? चलिया दिधि, हम भी देखते हैं की कैसे बीडर चलता है देखें दिधि, बीडर को इस तरह से रखेगा वी जो आगे वाला था था ना बक्सा उपर रहना चाहिए और चक्का डुबा हुआ हुआ रहना चाहिए तो हम तो सोचते हैं ना दिदी कैसे रासे बीडर से कुलाई हो जाता है कि मती भी कुला जाता है दिदी या हरा खाद केक गहास है जिए से हरा खाद भी हो जाता है देखिए दिदी HANDडिल है चाहिए एडें कमर तक रखना चाहिए इसो आगे पीसे टर्थे चलामा चाहिए कमर तक इना थाली रहिगा दिदी हा रकी खाल रहिगा वा यह से चला यह रहिए यह ऑझडी घाश प्रणग संग जाएगा तो ऐसे चलाईते रहेंगे न दिदी तो जो खोड़ा जाएगा तो उसमें गहास अंदर हो जाएगा हम्राजी देर ठीन है कि हम चला के देखेंगे दिजी न दिजी दिदी चलाईगे सीखने आये कि दिदी बीडर चलावे में कैसा लगा हो दिदी देखते हैं कि मैटी भी कुड़ाई हो जाता है घास भी बीडर से कुड़ते हैं तो तर्व में हो जाता है हाँ इसी का फायदा है न दिदी कि जो हम लोग एक पौधा लगाते हैं उसमें 60-70 कन्नी होता है तो हम लोग तो सीखेंगे कि हम अपना विधी से करते हैं न दिदी तो हम लोग हाथे से द्धान निकाते हैं तो हम लोग कोई पते नहीं लगता है बीडर से तो हम लोग एतन इसको आरी पर बीग देते हैं, और बीगला के बाद जो हरी खाद तयार होता है, वो नहीं होता है, अब इसको से जो मीटी में मिल जाता है, तो हरा खाद भी तयार होता है, और जो फसल है धान का, उसका पोश्टी कहार मिलता है, तो फसल इसका अच्छा होता है, तो हरा खाद हैं आपन जाता गहतिया ना दिधी हाँजी तर हम लोग तो सीक ए आएंगे तर हम आपना गहरे इस्टी हम बतावयों भाईयों कि खार एंगे.. कि कम खेत में ज्यादा पाईदा होगा और हम लोगों को गरीबी धीरे-धीरे दूर होगा तो दिदी हम लोग के और बढ़ियां से सिख आये कि हम भी आप दिदी जो रहे सीख जाएं तो हम अपना घहर में जाके खेरें गे और भाईये से बतावेंगे कि दिदी के जगा गिये हैं तो हम दिदी जगा इतना सीख के आए हैं हाँ दिदी आप सूरू से देख रहे हैं कि कैसे कैसे इसका रोपाई हुआ है बीज सोधन हुआ है बीज उफचार हुआ है और बारा दिन का बीचड़ा का रोपाई हुआ है आप पूद बता सकते हैं कि हमेज भीचड़ा रूपए हैं उसमें बारा चवदा कन्नी हो गया है तो इससे हमारा खासल कितना अच्छा होगा तो ठीक है जिदी हम भी घारे जाएंगे तो भाया जी करेंगे कि सीरी विधी से हम लोग है एक धान रुपाई करेंगे दास इंच कि दादस कला मार ती कर दिया है अगौत आथ बेड़ चलाने ने भी घुत अफान है कि खाली इसमें हलके पानी लाहनों थीदी थ्द धेखने जीफित्थी देखिए एतना ही देर में आप चार-पांच लाइन देले हैं निये हम तो चार-बाउ चलाइन आपके देखके के सीखें तरह हम पुड़ाइ खेरे हैं दी कोनो बीडर चलाना एक बजपनी खेल है दी इसको चलावे में अच्छा भी लगता है और हमारा फसल जो है अच्छा होता है तो हम लोग कोनो बीडर के इस्तेमाल करते हैं कि हमारा जो फसल है लाइन वाइन रोपने का यही मकसद है कि सपारे जो मसीन है रती बीडर है उसको लाइन मिछ पाद शाः सकते है ऐसे जेनरल बिडिया ऐसे चलावाला में पधा कट जायादाग जाए जेंरल बिड़िवाला में तो हम करते हैं दी तो हम दी बहर ऐसी तवा हम रहते हैं और उसने हम लोग दिन भर्खितने अशी Somal te तो हम लोग झाल आए है कि एक घंता में लोग लगता है ना ढ़िध एक कठा में सभी बासी बीडर देंगी लिएे इसमें मजडूरी कम लगता है ना दिफेंपली नारी हम तफेंपले जाएं पहें कि जांगें तब है दो भी ने a sло करेंगे अपने लाहा के अधियरे नीसलिए के अपकर अब अरियर खेती आप की जयगा देखिये दिदी पहले हम िस तरह से चला रहे थे लं बाव लंब कन ओम यमेर भी छिला हैं डिदी चला है पहले हुज odpow झाल आक झाल McG लेकिन फीच वाल घास रह गया है दोनों तरफ से चलावे में तो एक भी घास नहीं बाचेगा और दोनों तरफ से पोड़ाई जो जाता है तो जब फल लगता है तो धान का पोधा गिर जाता है हावा से जो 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 जोगा घाता तो मत्यास नहीं जो जाइगा जड़ लेगा इसी मजबूत होजआगा उपर से अपना याद घर में तह्या उपना अपना याद भर में ते बीधयर जो है ऱ वहा ने आगे पीछे पीजिएगा तो इसमें मीटी महीं लगेगा है अगर अगे जो चक्काश अथी आदि है ना बक्सा इसको उपर उठे ले रहेयेगा तो ज्यादा माठी फंसेगा मुचे रहे अजय कर दो के बादाता। देखे देदी जो तावरिके वीडर चलाय थे ना पांदरा दिन पर चलाय थे अभी पचीस दिन हो गया है अब देखे देदी इसमें कितना कन्नी हो गया हेक दू, तीन, चार, पांच, छव, साथ, आठ, नौ, दास, गारा, वारा, तेरा, चाउदा, पंदरा, सोला, सटरा, ठारा, वीस कनी होगा तो जहनाम आये ना दिदी, तो देखें कि दासे कनसी है, तो उसके इतना कॉला मार था दिदी अज पचीस देने इतना कॉला मार दिया, हूँं, पचीस दिने आज हो गया इसमें अब दूसरा बीडर चला वेँगे ना दी, हाँ दूसरा बीडर चलाने से देधी अरह में कौका फीन करने परता है से हम n'. झाल जै यत इन दी, दी, दी बीडर चलावे से पहले इसमें 175 ग्राम उरिया और 100 ग्राम पोटास मिला के छिड़काव कर दते हैं तब इसको कोड़ाई करते हैं हम लोग दधार जाए।歐 तो क्हा है, तो क्या तुरी इसमें बीडार जनताः शिली इप में जृताThya ढ़ेको चान दे़ जाए। तो नहीं भी चल सकता है, तो दुए तूरी चलता है ना दुड़ी बीड़ा, आइसे तो चलाना है तीन बार लेकिन दू बार एदम जरूरी चलाना, ठीक है, देखे दिदी पिछला बर जैसे बीड़ा चलाये थे ना, उसी तरह से बीड़ा चलाते हैं हम लोग, और पौधा इस वक्त घाना क्ला हो गया है, तो इस पर पौधा पर भी ध्यां देकर चलाते हम की पौधा कटे हैं है, जैसे तीन बार में पौधा कटने के जैसे अथिराता है की दुए तूरी नच्छा चलाते हैं है ना दुड़ी, हाँ देखे है दुड़ी, पौधा हम लोग बशा कर को आड़ी दखे है लेदा है, जा जावी नची के घचा है